इसके ओटो चॉक को आपन करने के लिए पूरी तरह से कार्बोरेटर आपन करने की आपशकता नहीं है इसे जैसे हम इसके लेफ्ट हैंड साइड थोला सा डाउन करेंगे और उसके बाद इसके स्कूरू ड्राइवर के मदद से इसे आपन कर लेंगे एक professional mechanic यह काम आसानी से कर सकता है योकि इसके लिए पूरा कर्बोरेटर आपन करना बाजाज की गाड़ियों में आपको पता हुआ कितना tough है कर्बोरेटर आपन करना देखें खुल गया और जितनी आसानी से खुला तो पता क्या चला कि ये काफी समय ओपन किया होगा और वेसे भी कस्टमर का कहना है कि काफी समय मैं विजिट कर रहा हूँ सल्यूशन को लेकर बट मिल नहीं रहा है ये इसका उटो चॉक मैंने ओपन कर लिया है और देखें में प्रॉबलम का हम लोग बताया नहीं कि जड़ तक हम लोग पहुचेंगे पहुचेंगे और देखें इसके अंदर में खराबी क्या है लीकेज की समस्या यानि यहां से एर भी लीक कर रहा है और शायद इसके अंदर पेट्रोल फ्यूल का भी संपर्क है जिसके ओज़र से दर्स ट्रक्टे एकसेप्ट कर रही गाड़ी अब प्रॉबलम देखें क्या है एर इंजक्शन एक्टिवेटर का सेल्यूशन मिल गिया इसका योटी सेंसर का सेल्यूशन मिल गिया अब इसके पलंजर के अंदर मुमेंट देखते हैं यह जो पलंजर जब तक आप डाउन काम नहीं करेगा जब तक ओटो चॉक सही माना नहीं जाता तो अभी इसकी हम पहले टेस्टिंग कर लेते हैं यह देखें पलंजर की अंदर परफेक्ट मुमेंट है उसके बाद स्टार्टिंग प्रॉब्लम कर रही है गाड़ी तो मेन प्रॉब्लम क्या है देखें यह ओरिंग का प्रॉब्लम है ओरिंग की कंडिशन इतनी खराब हो चुकी है कि यह परफेक्ट तरीके से जो इसका जो एर का फ्लो है और फ्यूल का फ्लो है वो बनने नहीं दे रही गाड़ी यह देखें कंडिशन पुरी तरह से और यहीं से लीकेज आप खुद देखें और कार्बॉरेटर का भी मैं कंडिशन दिखा दू कि किस तरह से लीकेज की समस्षी है यह देखें हर जगा से तो में प्रेशानी इसी से है अब ना हम इसके अंदर कोई sensor या actuator की changing करना है सिर्फ इसके अंदर हम o-ring add करते हैं perfect वाला और उसके बाद दिखाते हैं अभी तो हमें पता भी ने चल पाएगा जिस तरह से मैंने बताया मैं क्यानिक भाईयो कस्टमर का ह लेना पड़ेगा दूसरे दिन कि starting problem solve होता है या नहीं बड़ी समस्या क्या है और इंग का यह देखें और इंग जो है वह पूरी तरह से खराब हो चुका है अब चलिए मैं इसके 20 को एक बार on off करके फिर से दिखा दूं कि पलंजर काम कर रहा है यह देखें सिर्क इसके औ परसंट जागा ही जागा चकलाइड भी जागा और गाली स्टार्टिंग प्रोब्लम भी सॉल्व हो जाएगा